दोस्तों MagicCare Electronics में आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ आज जो वीडियो में लेके आया हूँ वो है पैनल के बारे में LG 32 इंच की LED TV के अंदर पैनल का इसी हो है जिसमें नेगेटिव पिच्चर की फॉल्ट है उसे किस तरह से दूर करेंगे आज के वीडियो में देख लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं यह नेगेटिव पिच्चर बन रही है इसमें और यह जो पॉल्ट है LG 32 इंच के LED TV के अंदर पॉल्ट को चेक करने के लिए मैंने यह यूनियोर्सल बोर्ड कनेक्ट किया यह मदर बोर्ड का पॉल्ट है यह पैनल का फॉल्ट है वो देखने के लिए हमने यह बोर्ड लगा है बैक लाइट हम इसी बोर्ट से दे रहे हैं दूसरे मदर बोर्ट से चेक करने पर भी फॉल्ट सेम था सेम बोर्ट से कनेक करके दुबारा से हम सभी बोल्टेज इस पैनल के चेक करेंगे क्योंकि अब पैनल का फॉर्ट है तो हमें पैनल के सभी वोटेज चेक करने हैं कि अबूबनाओ झाल है कि अबौबनाभ की कि अ कर दो कर दो अबी हम चेक कर रहे हैं कि वी कॉम के लिए कौन सी ट्रैक कट करें हम यहाँ पर यह वाली जो ट्रैक है यह वी कॉम के लिए है ओके और वी कॉम फीड़बैक जो है वो इसी के बगल में है ठीक है तो यह दोनों ट्रैक्स को अगर जो मैं कट कर देता हूँ यहां से और यहां पर मैं जंपर मार देता हूँ वीकॉम के तो क्या ही हमारा टीवी चालू हो जाएगा इसके बाद वो देखना है हमें क्योंकि अगर जो मैं दूसरी सर्कीट को इसी के उपर लगाऊँगा तो 15 वोल्ट ही रहेंगे तो हम मुझे यहां से कट करना पड़ेगा ट्रैक को यहां पर आप देख सकते हैं डबल साइट पिसीबी का एक जो जो आज सी से निकल рہा था वह मेने कट कर दिया है अब या पैनल साइट में इसका कनेकेशन नहीं है इसके बाद मेंने वी कॉम और वी कॉम फिड्बेक वॉइंट जो पैनल साइड में है वो दोनों को सॉर्ट कर दिया है और 1.2 से 5 वोल्ट की जो PCV आती उसमें मैंने 5 वोल्ट पे जमपर सेट किया और इस पॉइंट पे सोल्डर कर दिया है जहां पर आप देख सकते हैं इसे ठीक करने के लिए या तो मैं पैनल बूस्टर बोर्ड का लाता है जो कि 1.2 से 5 वोल्ट तक का है हमने 5 वोल्ट पे जमपर लगा कर 5 वोल्ट दिये हैं तर और यह जो हमारी पैनल है सक्सेस्पुली रिपैर हो गई है